नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें। तो साथियों, स्त्री रोग के बारे में आज मैं बता रहा हूँ। यह रोग स्त्रियों के मासिक धर्म से जुड़ा हुआ है। तो इस रोग को कई नाम से जाने जाते हैं। माहवारी भी बोलते हैं, रजोधर्म बोलते हैं, इंग्लिश में एमसी बोलते हैं। अगर यह रोग भी ठीक नहीं है तो स्त्री पुत्रवान नहीं बन पाती है। इसका भी कई कारण बताया गया है। तो साथियों, इस रोग का भी उपचार नहीं किया गया तो ये भी एक जटिल समस्या है। तो आपको चाहिए कि किसी सरकारी अस्पताल में इसका इलाज कराना चाहिए किसी महिला डॉक्टर के द्वारा। तो स्त्री जो है पुत्रवान बनने योग्य हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कि हम Gharelu Upchar करें तो ये भी करके आप लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको मूली से सभी लोग परिचित हैं, गाजर से सभी लोग परिचित हैं। तो मूली का बीज आपको लेना होगा, गाजर का बीज लेना होगा और मेथी का बीज लेना होगा। तो मेथी का बीज मैं दिखाऊंगा, गाजर और मूली से सभी लोग परिचित हैं। तो इन सबको बराबर मात्रा में लेकर, जैसे आपने 50-50 ग्राम लिया तो तीनों को 50-50 ग्राम लेना है और अच्छी तरह कूट पीस कर छान कर सुरक्षित रख लें। और इस चूर्ण में से लगभग 15 से 20 ग्राम लेकर फाँक कर ऊपर से गर्म पानी पी लें। यह प्रयोग सुबह के समय सिर्फ एक टाइम करना होगा। और यह प्रयोग एमसी आने के एक हफ्ता पहले से शुरू करें और एमसी आने के बाद, एमसी आने से पहले ही इसको बंद कर दें। फिर दूसरे माह में एमसी आने से सात दिन पहले इसको चालू करें, फिर एमसी आने के दिन से इसको बंद कर दें। तो साथियों, इस इस उपाय को पाँच दिन से अधिक नहीं करना चाहिए। प्रति माह में एमसी आने से पहले चालू करना चाहिए। एमसी आने से एक दिन पहले इसको बंद कर दें। तो साथियों, दूसरा नुस्खा है, अगर आप चाहते हैं कि इससे भी सहज नुस्खा करें तो इसको भी सुन लें। स्त्रियों की जो बाल टूटती है सर की, उस बाल को लेकर अपने उंगली में लपेट कर और गले में ऐसे रगड़ने से रगड़ने से, पूरा गला में रगड़ने से भी रजो धर्म चालू हो जाता है, यानी एमसी जारी हो जाता है। तो यह बंद एमसीओ के लिए है या किसी स्त्री को कम मात्रा में आ रहा है उसके लिए है, यानी माहवारी को चालू कर देना। तो यह दोनों पीरियड में काम करता है। अगर किसी स्त्री का एमसी बंद हो चुका है उसके लिए भी है। अगर किसी स्त्री को मासिक धर्म खुल कर नहीं आ रहा है, कम आ रहा है, उसमें भी यह कारीगर है दोनों नुस्खा। तो आप दोनों में से कोई कर सकते हैं या आप दोनों ही कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको मेथी दाना दिखा दूं। गाजर और मूली से तो सभी लोग परिचित है ही हैं। तो दोस्तों देखिए, ये है जो ये मेथी दाना है जी, ये किराने स्टोर में मिल जाता है। ये देखिए मेथी, यह एक गरम मसाले में आता है जी। जाड़ों के दिन में ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है, इससे तड़का भी लगाया जाता है। तो ये रहा मेथी दाना। तो दोस्तों मेथी दाना मैं आपको दिखा दिया, ये भी पंसारी के दुकान में मिल जाती है, किराने स्टोर में मेथी का दाने मिल जाते हैं। लेकिन आप जब पंसारी के यहाँ जाएंगे तो आप उससे बोलिए गाजर का बीज चाहिए, मूली का बीज चाहिए, मेथी बीज चाहिए, तीनों को बराबर मात्रा में आपको लेना है और इसे करिए। और औरतों के माहवारी से बिल्कुल जो है आप जो है मुक्त हो जाएंगे, बिल्कुल एमसी जारी हो जाएगी। तो दोस्तों इसी तरह हम आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे लाभ को उठा सकते हैं। फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।